अब जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि श्रेक स्कूल के बच्चे दूसरे स्कूल के बच्चों से लड़ रहे थे। और दूसरे स्कूल के बच्चों का लीडर अब गुस्से में आकर अपनी स्पिरिट सोल को निकाल लेता है और अब उन दोनों में सीरियस वाली लड़ाई होने लगती है। जमाने की कोशिश करने लगता है और यहाँ जो तैंक शैंक को मिसंडरस्टानिंग थी कि यह सिर्फ डिफेंस करेगा वो तूट जाती है क्योंकि वो अब अटाइक भी करने लगता है। के भी उनसे नहीं जीत पाता और मार खाकर एक डस्बिन में गिर जाता है। असल मिनिंग रॉंग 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 अब सुधर गई थी और वो श्रेक स्कूल के बागी बच्चों के साथ दोस्ती करना चाहती थी क्योंकि उसे औसकर की बात समझा गई थी। अब अगले दिन वो सब फिर से जंगल में जाते हैं जहां उन्हें फिर से अजीब अजीब से बहुत सारे क्रीचर्ज नजर आते हैं। और वो सब मिस्टर जाव की प्लानिंग के अनुसार आगे बढ़ते हैं। और अब आगे बढ़ने पर उन्हें एक बहुत खदरनाग बीस्ट नजर आता है। ये एक बहुत बड़ा स्नेक है और इसका नाम मिलेनियम फिनिक्स टेल क्रेश सर्पिंट है। ये एक हजार साल से भी पुराना साप है, जिस सब्धे से ये बहुत ज़ादा शक्तिशाली है। अब वो सबी टीम वर्क के साथ इसको मारने की प्लानिंग करते हैं। और फृर प्लान के अनुसार उसको अपना-पना अटैक करते हैं। और फाइनली काफी स्ट्रगल के बाद वो उसको घायल करके नीचे गिराने में काम्याब हो जाते हैं। अब आस्कर को उसको जान से मार के उसके अंदर के स्पिरिट रिंग हासल करनी थी। और वो अपने चाकु से इसको मारने के लिए आगे बढ़ता है। लेकिन तबी जीवो उससे पूछती है कि क्या हम इसको जिन्दा नहीं छोड़ सकते। जिस पर तैंक शैंग उसे समझाता है कि ये प्रकृती का नियम है। इस संसार में जो जादा ताकतवर होता है वो कम ताकतवर को मार ही देता है। क्योंकि अगर हम इस से कम ताकतवर होते तो हम इसकी जगह जमीन पर लेटे होते। तो ये भी हमें जिन्दा नहीं छोड़ता। अब फिर आसकर आगे बढ़कर उसे मानने लगता है कि तभी वहाँ एक दादी और उसकी पोती आप पहुँचते हैं। और उन सबसे कहती है कि इस जानवर को पहले हमने देखा था और हमने इस पर वार भी किया था। हमने पहले इसके पेट पर अटाक करके इसे घायल कर रखा था। और तैंक शैंग के चेक करने पर वहाँ उन्ने तीन निशान भी मिल जाते हैं। असल में दादी अम्मा उसकी स्पिरिट रिंग को अपनी पोती को देना चाहती थी, जिससे वो स्ट्रॉंग पन सके। लेकिन मिस्टर जाओ उसकी बात नहीं मानना चाहता। असल में दादी और दादा, यानि दादी के पती बहुत ज़ादा स्ट्रॉंग है। अगर दादा और दादी एक साथ मिलकर फाइट करें, तो इनसे कॉंटिनेंट के बड़े-बड़े योधार जाएंगे। लेकिन अभी दादी अकेली है और दादा इसके साथ नहीं है। जिस वज़े से मिस्टर जाओ चाहे तो इसे हरा सकते हैं, लेकिन मिस्टर जाओ कोई रिस्क नहीं लेना चाहते। क्योंकि क्या पता, दादा यहीं कहीं जंगल में हो? इसलिए उन दोनों में थोड़ी पोलाइट मैनर में पहस होने लगती है। जिसके बाद उनमें ये डिसाइड होता है कि पोती और तैंक शैंग के बीच फाइट होगी। और अगर पोती फाइट को जीतेगी तो स्पिरिट रिंग वो हासल करेगी। और अगर तैंक शैंग फाइट को जीतेगा तो स्पिरिट रिंग आसकर हासल करेगा। पोती से लड़ना कोई असान बात नहीं थी क्योंकि वो rank 30 पर थी और उसके spirit soul भी serpent stick की थी जो बहुत strong थी लेकिन इसके भावजूद भी उन दोनों में अब fight होने लगती है और पहले tank shang अपनी skill का use करके उसे बांदने की कोशिश करता है लेकिन पोती उसके इस वार से बच में टकराने लगती है और फिर कुछ तेर बाद दोनों दूर जाकर गिरते हैं जिसमें पोती तो बेहोश हो जाती है लेकिन tank shang घायल होने के बावजूद होश में था यानि अब tank shang जीच चुका था और पोती हार चुकी है अब tank shang तुरन meditate करने बैठ जाता है क्योंकि वो पाद द्रेन हो चुका था और वही दादी अब अपनी हार सुईकार करके उने spirit ring को ले जाने देती है अब ऑसकर उसको मार कर उसमें से spirit ring हासल करता है और meditate करता है अब उसके जागने के बाद सब उसके spirit ring देखने को उच्प सुख होते हैं लेकिन वो अपनी spirit ring को दिखाने म शर्मा रहा था लेकिन जब सब ये कहते हैं कि वो उसके spirit ring को देखकर हसेंगे नहीं तब वो मान जाता है और उन सब को अपनी spirit ring का यूज करके एक tasty sausage बना कर दिखाता है अब ये देखकर सब बुरी तरह हस पड़ते हैं जिस आता है और वो कहता है कि हमें अभी इस जंगल से नहीं जाना चाहिए जिस पर मास्टर जाव डाटते हुए कहते हैं कि ये जंगल कोई खेलने की जगह नहीं है जहां तुम पिकनिक मना सकते हो अब इस पर तैंक शांग के लिए स्पिरिट रिंग ढूनने का डिसाइड करते हैं अब वो सब फिर आगे बढ़ने लगते हैं जहां एक जगह रुख कर सब बाते करते हैं तैंक शांग मिस्टर जाव से इंसानों के बारे में डिसकस करता है कि हम लोग अपनी कल्टिवेशन के लिए सोल बीस को मार डालते हैं इंसान अपनी जिंदगी में 5 से 6 सोल बीस को मारता है और वो भी बिना कुछ देखे समझे इससे तो एक दिन सारे सोल बीस खतम हो जाएंगे और इंसान भी फिर कुछ सालों बात कल्टिवेट नहीं कर पाएंगे अब जैसे जैसे तैंक शैंक सोल बीस के मरने की बाते कर रहा था वैसे वैसे जीवू थोड़ी निराश नजर आ रही थी असल में जीवू की भी अपनी एक डिफरेंट और इंटरस्टिंग स्टोरी है जो हमें आगे पता चलेगी अब वो सब बाते कर ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ जमीन हिलने लगती है और भुकम पाने लगता है वहाँ चारों तरफ पेड़ पौधे जानवर भी हलचल करने लगते हैं और मिस्टर जाओ को समझ आ जाता है कि अब बहुत बड़ा खत्रा उनके सामने आने वाला है वो जंगल के बीचों बीच मौजूद थे जिस वज़े लिकिन यह यहां मौजूद है और उन्हें इसके यहां होने का रीजन भी समझा जाता है अब मिस्टर जाओ उसके सामने जाकर उससे पुलाइटली यह कहते हैं कि अगर यह आपकी जगह है और आप हमें यहां नहीं देखना चाहते तो हम यहां से चले जाएंगे हम कोई सबी को मारना चाहता है अब मिस्टर जाओ अपनी सोल पार का यूज करते हुए उस पर हमला करता है और निंग रॉंग रॉंग अपनी सोल पार का यूज करते हुए मिस्टर जाओ की स्पीट को 30 गुना बढ़ा देती है लेकिन इस सब से भी वो जाइंट टेप नहीं मरता अब बाकी सब भी अपनी सोल पार का यूज करते हुए जाइंट एप पर हमला करते है लेकिन वो जाइंट एप का कुछ नहीं बिगार पाते और वो सब वहाँ से बाहर भागने का डिसाइट करते हैं लेकिन इस बीच जाइंट एप जीवु को पकड़ लेता है अब तैंक चैन और मिस्टर जाउ को गुस्सा आजाता है और मिस्टर जाउ अपनी सेवन स्पिरिट रिंग का यूज करते हैं जो एक बियर की थी वो फुल पोटेंशिल के साथ जाइंट एप पर हमला करते हैं लेकिन अब भी जाइंट एप घायल होता है लेकिन मरता नहीं है अब एक वही थी उसकी लाइफ में जिसके लिए वो सबसे जादा केर करता था वो जाइंट एप के पास पहुँचकर उसे मारने की कोश्च करता है लेकिन जाइंट एप उसे धक्का मार देता है और खुद जीवू को लेकर वहां से भाग जाता है अब सब बच्चे जीवू के जाने से बहुत दुखी होते हैं और तैंक शेंग बहुत जादा रिग्रेट कर रहा होता है क्योंकि वो जीवू को नहीं बचा पाया लेकिन अब वो उसको बचाने का डिसाइड करता है और वो तुरंत आसकर से फ्लाइंग सॉसेज मश्रूम बनाने को कहता है आसकर के पास थर्ड रिंग तैंक शेंग के बज़े से आई थी इसलिए मिस्टर जाओ के मना करने के बावजूद वो तैंक शेंग की बात सुनता है और वो उसे फ्लाइंग सॉसेज बना कर दे देता है जिसको खाने के बाद तैंक शेंग के पास पंग खा जाते हैं और वो जीवू को ढ प्लाइंग सॉसेज मश्रूम बनाने लगता है। वही वो जाइन टेप जो जीवू को अपने साथ ले जा रहा था, वो जीवू के प्रती बहुत पोलाइट था। और जीवू भी उससे अराम से बात कर रही थी। और उससे कह रही थी कि मेरे दोस्त मेरी चिंता कर रहे होंग तुम्हें मेरे दोस्तों को नुकसान नहीं पहुचाना चाहिए और तुम्हें मुझे ऐसे उठा कर भी नहीं लाना चाहिए था। यहां से हमें ये पता चलता है कि जीवू पहले से ही इस जाइन टेप को जानती थी और ये जाइन टेप उसको मारना नहीं चाह रहा था और जाइन टेप जीवू की सारी बाते भी मान रहा था फिर हमें तैंक्शान को दिखाते हैं जो ढूंटे-ढूंटे जाइन टेप के पास आप पहुँचता है और इसी के साथ फिर ये एपिसोड यहीं खतम हो जाता है